सफल बने, समर्थ बने, पावन बने जीवन। मीठी मुरली सुन के पाए सुख सघन। आज का चिंतन, आज का चिंतन, आज का चिंतन, आज का चिंतन, आज का चिंतन। ओम शांति। गुड मॉर्निंग। प्यार का सागर शिव baba हम बच्चों को इतना प्यार दे रहे हैं, हमें भी मास्टर प्यार का सागर बना रहे हैं baba. तो baba आज कह रहे हैं, तुम यहाँ आए हो सर्वशक्तिवान बाप से शक्ति लेने, अर्थात दीपक में ज्ञान का घृत डालने। baba कह रहे हैं, शिव की बारात जो गायन है वो क्या है? क्योंकि शिव baba जब वापस जाते हैं तो सभी आत्माओं का झुंड उनके पीछे पीछे भाग कर जाता है। मूल वतन में भी आत्माओं का मनार मनत छत लग जाता है। तुम पवित्र बनने वाले बच्चे बाप के साथ साथ जाते हो। साथ साथ के कारण ये बारात का गायन है। वो एक गाना मैंने गाया, आप सभी सुने होंगे। बहुत जल्दी baba की बारात जाने वाली है, साथी बनोगे या बनोगे घराती। बहुत जल्दी baba की बारात जाने वाली है, बहुत जल्दी baba की बारात जाने वाली है। baba कहते हैं हम सब भाई भाई हैं और हमारा वो बाप है सर्वशक्तिमान जिसको कहा जाता है। baba कहते हैं तुम्हारे में सर्वशक्तियां थी, तुम विश्व पर राज्य करते थे, क्योंकि हम baba की संतान हैं, सर्वशक्तिमान की संतान है, तो हमारे अंदर भी सर्वशक्तियां थी, लेकिन अब नहीं है। क्यों? भारत में ही देवी देवताओं का राज्य था, मतलब हम बच्चों का राज्य था। baba कहते तुम पवित्र देवी देवताएं थे, तुम्हारा कुल व डिनास्टी है, वो सब निर्विकारी थे। कौन निर्विकारी थे? आत्माएं। अब फिर तुम निर्विकारी बन रहे हो, फिर से सर्वशक्तियों की अधिकारी बन रहे हो। baba कह रहे हैं, जैसे कि सर्वशक्तिमान बाप को याद कर उनसे शक्ति ले रहे हो। बाप ने समझाया है आत्मा ही चौरासी का पाठ बजाती है। उनमें जो स्वतः प्रधान ताकत थी वो दिन प्रतिदिन कम होती जाती है। जैसे हम जन्म लेते हैं आत्माएं, फिर शक्तियां कम होती जाती है। और उसकी तरीका है सर्व शक्तियों के अधिकारी बनने के लिए baba को याद करना है, बड़े प्यार से, बड़े मीठे भाव से। baba कहते हैं जैसे आत्मा की बैटरी फुल डिस्चार्ज नहीं होती है, कुछ ना कुछ ताकत रहती है। जैसे कोई मरता है तो दीपक जलाते हैं, उसमें घृत डालते रहते हैं कि जोत बुझ ना जाए। बैटरी की ताकत कम होती है तो फिर चार्ज करने रखते हैं। अभी तुम बच्चे समझते हो तुम्हारी आत्मा सर्वशक्तिमान थी, अब फिर तुम सर्वशक्तिमान बाप से अपना बुद्धि योग लगाते हो तो शक्तियों की अधिकारी बन जाते हो। क्योंकि शक्तियां भी बहुत कम हो गई। आज baba मुरलियां पूरी तरीके से बोल रहे हैं कैसे शक्तियां लेना है baba से, याद के आधार पर। baba की शक्ति हमारे में आ जाए, क्योंकि शक्ति कम हो गई है, थोड़ी जरूर रहती है, एकदम खत्म हो जाए तो फिर शरीर ना रहे। baba कहते हैं थोड़ी शक्ति तो है। आत्मा बाप को याद करते करते बिल्कुल प्योर हो जाती है। सतयुग में तुम्हारी बैटरी फुल चार्ज रहती है, फिर थोड़ी थोड़ी कम होती है, त्रेता तक मीटर कम होता है, जिसको काला कहा जाता है। फिर कहेंगे आत्मा जो स्वतः प्रधान थी वो स्वतः बनी, ताकत कम हो जाती है। तुम समझते हो हम मनुष्य से देवता बन जाते हैं सतयुग में। अब आप कहते हैं मुझे याद करो तो तुम सतः प्रधान बन जाओगे। जो हम तमो प्रधान थे, baba को याद करने से स्वतः प्रधान बन जाएंगे। और तमो प्रधान बनने से क्या हो गया? ताकत कम होगी, देवाला निकल गया है। फिर baba को याद करने से पूरी ताकत आ जाएगी। baba इसलिए कहते हैं देह सहित सर्व संबंध को भूल जाना है, सर्व संबंध को खत्म करना है। तुमको बेहद का राज्य मिलता है। बाप भी बेहद का है तो वर्षा भी बेहद का देते हैं। अभी तुम पतित हो, तुम्हारी ताकत बिल्कुल कम होती गई है। baba कहते हैं बच्चों अब तुम मुझे याद करो, मैं अलमाइटी हूं, मेरे द्वारा अलमाइटी राज्य मिलता है। सतयुग में देवी देवता सारे विश्व के मालिक थे, पवित्र थे, देवी गुणवान थे। अब यह देवी गुण नहीं है, सबकी बैटरी पूरी डिस्चार्ज होने लगी है। फिर अब बैटरी भरती है baba को याद करने से, baba के साथ योग लगाने से, baba को साथ का अनुभव करने से, क्योंकि बाप एवर प्योर है, यहां सब है इम्प्योर। जब हम baba को याद करते हैं तो संपूर्ण प्योर बन जाते हैं, क्योंकि ऊंचे ते ऊंचे भगवान, बाकी सब है रचना।
बेहद के बाप को याद करने से बेहद की बादशाही मिलती है। तो बच्चों के दिल में अंदर समझना चाहिए, हमारे लिए baba नई दुनिया स्थापना कर रहे हैं, ड्रामा प्लान अनुसार सतयुग की स्थापना हो रही है। baba कहते हैं तुम बच्चे जानते हो सतयुग आने वाला है, कितनी खुशी होनी चाहिए। सतयुग में होता ही है सदा खुश, सुख, आनंद। और वो कैसे मिलता है? जब हम baba को याद करते हैं। क्योंकि baba कहते हैं माँ में कम याद करो, क्योंकि मैं एवर प्योर हूं, मैं कभी मनुष्य तन नहीं लेता हूं, मैं दैवी तन ना मनुष्य का तन लेता हूं। baba कहते हैं मैं जन्म मरण में आता ही नहीं हूं, सिर्फ स्वर्ग की बादशाही देने के लिए तुम बच्चों को वानप्रस्थ अवस्था जब साठ वर्ष के वृद्ध तन में मैं आता हूं। नंबर वन ऊंचे ते ऊंच भगवान, फिर है सूक्ष्म वतनवासी ब्रह्मा विष्णु शंकर, जिसको साक्षात्कार हम बच्चों को हुआ है, हो रहा है। सूक्ष्म वतन बीच का है ना, जहां शरीर नहीं हो सकता है। सूक्ष्म शरीर सिर्फ दिव्य दृष्टि से देखा जाता है। मनुष्य सृष्टि तो यहाँ है, बाकी वो तो सिर्फ साक्षात्कार के लिए फरिश्ते हैं। तुम बच्चे भी अंत में जब बिल्कुल पवित्र हो जाते हो तो तुम्हारा भी साक्षात्कार होता है। ऐसे फरिश्ते वन फिर सतयुग में यहाँ ही आकर स्वर्ग का मालिक बनेंगे। ये ब्रह्मा कोई विष्णु को याद नहीं करते हैं, यह भी शिव baba को याद करते हैं और विष्णु बनते हैं। ब्रह्मा विष्णु को याद नहीं करता है, ब्रह्मा किसको याद करता है? शिव baba को। तो ऐसे ही baba कह रहे हैं सिर्फ मुझे याद करो, अपने को आत्मा समझ के मुझे याद करो, देह से सब कुछ भूल जाना है। शास्त्र आदि पढ़ने से वापस तो कोई जा नहीं सकता है, पिछाड़ी में सब जाएंगे। जैसे टिड्डियों का अथवा मधुमक्खी का झुंड होता है, baba कहते हैं जैसे मधुमक्खियों का कोई नहीं होता है, रानी होती है तो उनके पीछे सब भागते हैं, वैसे शिव baba के साथ सभी आत्माओं को जाना है। इसलिए कहा गया है शिव की बारात, बच्चों को हो अथवा सजनिया को हो, बाप आकर बच्चों को पढ़ाकर याद की यात्रा सिखलाते हैं। पवित्र बनने बिगर तो आत्मा जा नहीं सकती, जब पवित्र बन जाएगी तब सिखलाते हैं। पहले पहले शांति धाम जाएगी, फिर वहां जाकर निवास करते हैं और वहां फिर धीरे धीरे इस सृष्टि रंगमंच पर आते हैं। baba कहते हैं वहां से फिर नंबर बार आते हैं, ऐसे नहीं कि एक ही साथ सब आ जाएंगे। जैसे झाड़ धीरे धीरे वृद्धि को पाता है वैसे ही ये संसार में साकार सृष्टि में आत्माएं धीरे धीरे आती हैं और पाठ बजाते हैं, फिर बढ़ता जाता है। baba कहते हैं प्रजापिता ब्रह्मा है ना, प्रजा हम भाई बहने हो जाते हैं। ब्रह्मा कुमार और कुमारियां ढेर हैं, जरूर निश्चय बुद्धि होंगे तो इतने ढेर हैं। ब्राह्मण कितने होंगे कच्चे बापा के? कोई तो कोई 99% मार्क लेते हैं, कोई 10 मार्क लेते हैं, कोई कच्चे ठहर जाते हैं। भगत तुम्हारे भी, भी पक्के होने चाहिए। जो पक्के बच्चे होंगे, कच्चे वाले पिछड़ी में आएंगे, लेकिन पक्के बच्चे लंबा समय तक चलेंगे। यह है पुरुषोत्तम संगम युग। baba आज धारणाओं में कहते हैं मन वचन कर्म से पवित्र बन आत्मा रूपी बैटरी को चार्ज करना है, पक्का ब्राह्मण बनना है। मनमत व मनुष्य मत छोड़े, एक बाप की श्रीमत पर चलकर स्वयं को श्रेष्ठ बनाना है। स्वतः प्रधान बन बाप के साथ उड़ कर जाना है। baba वरदान दे रहे हैं हम बच्चों को, श्रीमत के आधार पर खुशी, शक्ति और सफलता का अनुभव करने वाले सर्व प्राप्ति संपन्न भव। जो बच्चे स्वयं को ट्रस्टी समझकर श्रीमत प्रमाण चलते हैं, श्रीमत में जरा भी मनमत या परमत मिक्स नहीं करते हैं, उन्हें निरंतर खुशी, शक्ति और सफलता की अनुभूति होती है। पुरुषार्थ व मेहनत कम होते भी प्राप्ति ज्यादा हो तब कहेंगे यथार्थ श्रीमत पर चलने वाले। परंतु माया श्रीमत पर चलने नहीं देती है। ईश्वरीय मत में, मन मत में, परमत में रॉयल रूप में मिक्स कर देती है, इसलिए सर्व प्राप्तियों का अनुभूति नहीं होती। इसी के लिए परखने और निर्णय करने की शक्ति धारण करो तो धोखे नहीं खाएंगे। baba स्लोगन दे रहे हैं हम बच्चों को आज, बालक सो मालिक वो है जो तपस्या के बल से भाग्य विधाता बाप को अपना बना लेते हैं। आज की मुरली के अनुसार हम सो मान लेंगे, मैं मास्टर सर्वशक्तिमान आत्मा हूं। मुरली को और गहरी रीति से चिंतन करते हुए baba को याद करेंगे और baba की याद में खोए रहेंगे। हमेशा मुस्कुराते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, पुरुषार्थ करते रहिए, baba को हमेशा साथ का अनुभव करते रहिए। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।